हेलो स्टुडेंट्स, वेलकम टू इंजिनेर्स पाट साला, हम लोग नया सब्जेक्ट इन्वार्मेंटल इंजरिंग स्टार्ट कर चुके हैं, लेक्चर फर्स्ट हो चुका है, अगर आप लोग लेक्चर सेकेंड में आया हो तो लेक्चर फर्स्ट पहले देखके आ जाओ, म स्टार्ट करते हैं, आजका लेक्चर, तो हम लोग इन्वार्मेंटल इंजरिंग को दो भागों में बाटे थे, एक बोले थे, वाटर सप्लाइंजरिंग होता है, और दूसरा वेस्ट वाटर इंजरिंग, तो पानी हम लोग रॉफ वाटर के बारे में पढ़ेंगे, मतलब वेस्ट वाटर के तम्में में करते हैं और उसको फिर श्टडी करेंगे, ठीक हैं, तो अभी हम लोग क्या करेंगे, पार्ट वन को श्टडी कर रहे हैं, जो कि है वाटर सप्लाइंजरिंग कि वॉटर सब्लाइं ने हम लोग पिछले लेक्शर में पिछले लेक्चर में क्या श्टड़ी कर लिए थे वाटर क्वालिटी के रेक्टरिस्टिक जो होते हैं आपके तीन प्रकार के उते थे फिजिकल केरेक्टरिस्टिक्स और चर्ड और थर्ड होता है biological characteristics of water तो पहला जो था physical characteristics of water उसके बारे में discuss कर चुके हैं, आज हम लोग discuss करेंगे chemical characteristics of water, chemical characteristics of water के बारे में भी मैं कुछ कुछ बताया था, दो पॉइंट हम लोग discuss कर चुके हैं, जैसे pH value के बारे में, pH के बारे में study कर चुके हैं, और उसके अलावा total solids के बा साबुन के साथ यहाग नहीं दे रहे हैं तो वह आपका हार्ड वाठर है उसके बाद पिर hardness जो होता है वो ketion के कानान होता है second बढ़ने में क्या लिखा गया है कि जो hardness होता है multivalent ketion multivalent मतलब जिसमें एक से ज्यादा क्या हो ketion आचा ketion anion पता होगा न ketion मतलब की जो positive valency होती है उसको ketion बुलते हैं और नायन मतलब जिसमें निगेटिव वेलेंसी होते हैं तो इन ही के करान क्या होता है हो आप लोग पढ़ चुके होगे आगे बढ़ेंगे अफेक्ट देखते हैं हाडनेस के कारान क्या होता है तो स्केलिंग वायलर होता है उसके बाद भी सोप कंजब्शन होता है और उसके बाद प्रोड़र क्रोड़क्शन का काम करते तो वहीं है स्केलिंग मतलब वाइट वाइट जम जाना वहीं होता है मतलब सॉल्टी और उसके बाद के ग्रेटर सोप कंजप्शन ये तो पहले ये डिस्कस कर चुके हैं कि हाड़ वाटर रहेगा तो सामुन का ज्यादा यूज होगा और कोरूजन वगेरा आता है और इनकरिस्टेशन आता है तो हाड़ जो कतो होते हैं पहला क्या हो तो नॉन कार्वानेट होते हैं तो अब लोग हो सकते हैं इंप्रेरी अर्नेस हो जाएका तो यह कभी और कोश्चन में जो है कले जी लेगा ना पर्मनेट बोले तो आपको संबधना पड़े कार्व आड़नेस क्या बता चल जाएगा कि वह क्या है इसको कर लेते हैं और लोग नौरमलिग एक्दम सिंपल तरीके से रिमू कर सकते हैं गरम करके या फिर हम लोग को मिला के फिट करी वगीर मिला के और गरम करके दूर किया जा सकता है इस पर करके hardness को दूसरा हुदź तो इसको अपने को लिगा नावピन जो हता है ते यह सब एक्दम डिना यह अगे और यह जल्ड़ी आगे बाध रहाह Um novel ना पहला होता है वह बहुंत हो तो इसको हम लोग असानी से नहीं कर सकते है तो कैसे करते है को सौफ निंग टेखनीक सो Teτα जिसको यूज करना पड़ता है जो टेकनाक से वह आपको सामने चाठुक प्रेए तो कि लाइम तोटा प्रोसिस हो गया तिया पतल यह सब जो जिर्ण वह इसे सब बोलता है पिर यह सब जिटंगाएं शुपमाथ आए युटीय को उसे और नाम है आजिक बरूरीय तुमें अभी सिर्फ़ के बारे हम दिख लएते हैं इडिटीय यहोता प्रोसेस करते हैं तो एक प्रकार का इंडिकेटर होता है जिसका यूज इसको मिलाते हैं तो वह क्या हो जाता है लाल कलर हो जाएगा जब उसमें के करते हैं और पता करने के लिए कि किसका यूज करते हैं तो इंडिकेटर जो की एरिक्रों ब्लेक्टी होता है और एरिक्रों ब्लेक्टी कैसे हम लोग को इंडिकेटर करता है कि कैसियों मेगनिसयन है की नी वह क्या हो जाता है रडी कलर कभ सटाएगा जब जिसका मैएकनिसंटा तो वह लिखा गया है और ओपालकलर के एंड़ अई आपका बिघ्ल ? ली मेंट लेटर आपको षाय कोई में लेयर के लिए जब आपटलोग ये करेंगे तो पानी आपका सॉफ्थ उना चाहिए मतलब की यहां पर यहां पर हाड्नेस है चाहूं तो यहां पर लिख सकते हो कि कि यह हंपे और यहां पर पर्पस लिख सकते हो ठीक है न यह परपस वाला क्या को जáiगा कॉलंब ब hangла कि यह परपस हुजाएगा और यह क्या होறें आपका अधोका तो परफस में आपका पहला है किप होंकि लिए जब बोलते हैं हाड वाटर जब 200 पीपीम से ज्यादा होता है तो एक्सेप्टेबल लिमिट हाड़नेस का 200 पीपीम होता है और कॉज ओप रिजेक्शन जो होता है 600 पीपीम यह सब जो है न मुझवानी आद होना चीए मुझवानी मतलब समध है रट्टू तो टाइप का जो रहता होना चीए ठीक है न सपने में में आऊँगा आप लोगों की और सहीं आप लोग पुछूँंगा ठीक है तो तो बोईलर जो होता है बॉयलेर के लिए को सब्सक्राइब सबस्सक्राइब सब्सक्राइब लुए ता केलकुलेक्च सबस्क्राइब तुटर पॉन equivalent weight of calcium carbonate divided by equivalent weight of carbonate से ठीक है अब यह equivalent weight क्या है calcium और magnesium का concentration तो आपको question में दिया रहेगा कि calcium इतना है magnesium इतना है लेकिन equivalent weight को आपको खुद से निकालना पड़ेगा और मैं तो बोलूंगा कि खेरा के बता रहे हूं equivalent weight निकालने के लिए जो होता है इसमें से जो numerical हमारे लिए उतना important ही है gate में आ सकता है ठीक है gate में आ सकता है तो इसमें करना क्या पड़ता है क्योंकि थोड़ा सब्लेंदी हो जाएगा लेंदी वाला question तो आएगा नहीं तो इसमें क्या करना पड़ेगा कि इक्विल्ट निकालोगे कैसे हम कार्बोनेट का पहले फिर उसके और भाइक और निकालने का भी एक फॉर्मॉला होता है जो भी जो भी molecular weight मतलब द्रवेमान भार बुलते है न तो molecular weight को कि इसके जगह में रखोगे फिर नीचे में फिर एक्विल्ट निकालोगे है तो इसके जगह में रखोगे फिर नीचे में फिर करना पड़ेगा ठीक है तो वो इसलिए इतना इंपोर्टन नहीं है खैर उसका नियुमेरिकल एक छोटा सा उसको देख लेंगे आगे पहले इस पेज में आ जाओ और यह बहुत इसको याद रखना कि टोटल हाडनेस जो होता है वो किसके बराबर होता है कार्मनेट प्लस नॉन कार्मनेट एक्दम सिंपल है टोटल हाडनेस अगर ज्यादा है तो में तो सेकेंड में की नोन कार्मनेट पाता है तो इसको संपने के लिए इस चीज को समधного कर्णे जो मैं बना रहा हूँ उसमें समझ लो देखो होता क्या है जो सब्दोनों में जो कम रहें के बराबर होता है य् वेड में तोनों में दोनों में जो कम होगा उस ही के बराबर होता हम देखो स्ञेदां क्या दोनों हे समझ displit कम कुन है अब कम है तो कर्मिण इसके पराबर होगा जो कम है उसके मतलब होगा तो इक वही चीज लिखा वही कार्बोनेट हाग वाले पॉइंट में तो नॉन कार्बोनेट जीरो नहीं हो जाएगा इसलिए लिखा गया है आगे समझ में अच्छ समझ में आगे बढ़ते हैं यह तीन नोट्स लिखे हैं इसको आप लोग यहाद रख सकते हैं ठीक है अभी तक तो पूछा नहीं है प सबसे उपर वाला क्या था ब्रिटिज डिग्री और उसके बाद वाला फ्रेंच और उसके बाद वाला अमेरिकन डिग्री ऑफ हाड़नेस था ठीक है यहीं करते जाओ हर बार भूल जाओं उसके बाद थे कि अल्किनेटी निकालने के लिए हम लोग क्या करते हैं अल्किनेटी का भी हाड़नेस टैप का फार्मुला होता है इसमें पस केल्सियम और मेगनीसियम के जगह में बाई कार्मोनेट और कार्मोनेट आ गया तो फर्स्ट वाले टम में दीख रहा होगा आपको एसी ओतरी तो टल इल्किनेटी टोटललकिनेटी दे eddi अगए किल्किनेटी 200 मिलीग्रम पलीटर है किसम निचलंस प्टी कहलेगा और और other exam जैसे SSC वागेरा हो गया उसके लिए थोड़ा सा moderate या फिर टप में आएगा इसलिए उतना important नहीं है लेकिन क्या जी important है किस तरह वागेरा का question बन सकता है उसको आगे हम लोग discuss करेंगे देखो तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि यह दिखते हैं तो मैं लिख देता हूं टोटल हार्डनेस का फॉर्मूला मैं पूरा नहीं लिखूँगा एक पर दिखा देता हूं आप लोग को क्या होता है अगर याद नहीं होगा इसलिए दिखा देता हूं कि केलियों को सब्सक्राइब करते हैं क्योंकि बहुत असान है ठीक है तो यहां पर से टोटल हाड़नेस हमको निकालना है तो मैं क्या करूंगा केल्स केल्स कार्बोनेट का कंसेंटरेशन और यहीं पर 50 क्या होता है और उसके बाद के चारी चीज़ तो याद करना पड़ेगा एक कार्बोनेट का कंसेंटरेशन और एक जो होगा आपका केल्स कार्बोनेट का कंसेंटरेशन, day oil crush Commission, day oil crush केल्स कार्बोनेट का एक्यूलेंट वय겁 नहीं करूँए कि यहां पर अभी मैं क्या करूंगा कितना करूंगा 20 करूंगा क्योंकि उपर में केल्स कार्बोनेट वहता था और नीचे में बाई कार्बोनेट का equivalent weight होता था ठीक है इसको फिर जोड़ोगे किसके सांद जोड़ते थे हम लोग किसके सांद जोड़ते थे कि जो भी magnesium का concentration था उसको फिर multiply करते थे उपर में calcium carbonate और नीचे में किसका equivalent weight 12 हो जाएगा carbonate का ठीक है ना ये equivalent weight कैसे निकालते थे उपको मैं बता भी जाएगा तो 50 याद कर लो calcium carbonate का होता है और 20 याद कर लो किसका होता है और फिर next वाले time में 50 रखोगे क्योंकि उपर में calcium carbonate होता है नीचे में क्या होता है carbonate का 12 होता है बस इसको solve कर तो अब यह हो जाएगा आपका 635 थीस 300 हो जाएगा ना मेरे ख्यान से ये कट ठीक और उसके बार पीजा हो जाएगा indicating 1 45, 2 50 हो जाएगा वह 2 म को जोटोगे तो 550 हो जाएगा यह 550 ppm के आ गया आ का टोटल हाड़नेस आ आगया अब हम लोग क्या करेंगे अब लोग क्या करेंग आप फोटल है question में 200 है अब देखो 200 क्या है चोटा है 200 किसे चोटा है 550 चोटा है मतलब Alkineteеты comment है कि Total hardness यह अपका क्या हो गया Total hardness है यह तो Alkinetehorse greenshot carbonate hardness किसके बराबर हो जाएगा जो काम मतलब 200 BPM बराबर हो जाएगा Carbonate hardness तो ऑपका Total hardness भी निकल नहीं सब्सक्राइब कर दोगे और प्लस कितना करोगे नान करोगे तो उसके बाद भी इसको घटा दो कि सब्सक्राइब करने के बारे में पड़ते हैं अब यहां से थोड़ा सब स्लो कर रहूं ठीक यह क्योंकि इंपोर्टेंट भी है और कि मज़ा भी आएका पढ़ने में देखो कि लुए इसको इंडिकेट करता है पालूशन को इंडिकेट करता है ठीक है अगर हमारे पानी में chloride presence अगर पता चल गया तो इसका मतलब वह पानी क्या है पालूट है पहला पॉइंट समझ में आ गया कि कि किसको इंडिकेट करता है है उसके फीपल को फाट करते हैं असके लोगत करते हैं उसके कंपल को टाय करतें एक साथ ऐनोंë इसके ंचरी के दौरार तो ब構रेंस 안 है किसके अच्व फोरा कृ है शेक कहा प्रेज़ करंग कि शृय हो है इसक। कि म्सक्रेज़ हो मैं तो पॉटीसियम प्रोम इड़ द्वारा को म्सक्रेइए को और हो वे थे सब्सक्रेच है। जो इंक रई फिरो फोऑ में इस और dod इसलिए salty test भी होगा permissible limit important है याद रखना पुछते रहूंगा आगे अगर हम लोग पढ़ेंगे ना तो बीच-बीच में पुछूंगा chloride content के लिए कितना permissible limit होता है 200 ppm तुरंत याद आना चाहिए तो 200 ppm जो होता है permissible limit होता है chloride content याद रखते जाना कि chloride content में हम लोग क्या बूले से chloride में बूले से कि नाइड्रोजन जो होता है different form में exist करता है free ammonia हो सकता है albuminide ammonia हो सकता है LB क्या बोलना चाहिए albuminide ammonia या फिर albuminide nitrogen को ही हम लोग और विनिक nitrogen भी बोलता है nitrides के फॉर्म में और नाइड्राइस के फॉर्म में यह सब फॉर्म में मतला present होता है nitrogen ठीक है आगे समझ में free ammonia, albuminide nitrogen या फिर organic nitrogen, nitrites and nitrates यह सब फॉर्म में exist करता है nitrogen इसके बारे में discuss करते हैं free ammonia सबसे पहला free ammonia क्या indicate करता है recent pollution को indicate करता है मतलब की recent pollution मतलब तूरं तो ताज ताज जो आपके घरों से जो वेस्ट निकल रहे है ठीक है वो recent pollution है तो recent pollution को indicate करता है free ammonia के इसको indicate करता है recent pollution indicate करता है मतलब उसमें decomposition अभी स्टार्ट नहीं हुआ है decomposition इस टार्ट नहीं हुआ है मतलब वह undecomposed organic matter हो है ठीक है नटीकंपोजीशन मतलब क्या होता है मतलब decomposition मतलब इतना समतलो कि बिचने लिएस्टष मुरह नुझ समय था हैं तो वह भी स्था नीयुञा है यहे कि नमर्भिवस्फ इसको इंडिकेट temperature करता है कि आपका शक One केंद्ड्र d prices करता है उसमें भी कंपोजिसट करने मतलब हो और यो बहुत एंपोड़नेफीयम होता है फ्री अमोनिया का 0.15 ppm होता है जबकि albuminide nitrogen की चीज़ को indicate करता है कि just start हुआ है decomposition उपर वाले में देखे free ammonia में कि start नहीं हुआ था decomposition अब albuminide ammonium क्या देख रहे हैं कि just start हुआ है अभीच अभीच से start हुआ है ठीक है decomposition organic matter का decomposition start हो चुता है परमिशिबल लिमिट इसका कितना होता है तो 0.3 ppm होता है albuminide ammonia को ही हम लोग क्या बोलते हैं उसके बाद पिर देखते हैं note बहुत important है इस note में लिखा गया है कि उपर जो दो चीज़ दो टम पढ़े हैं एक albuminide nitrogen और free ammonia दोनों अगर एक साथ प्रेजेंट है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं उसको जल्डाज नाइट्रोजन बोलते हैं क्या होता है एक्जाम में पूछता है तो वह combination होता है कि इसका free ammonia और अर्गनिक nitrogen का आगे देखें नाइट्राइट्स कंटेंड देखो नाइट्राइट्स कंटेंड जो होता है वो किस चित को है decomposition मतलब अभी पीज में है ठीक है प्रोसेस में है सबसे पहला अलएटम में देखें थे सबसे पहला अलएटम क्या था यहां पर अधरनाक होता है ठीक है तो इस वेरी डेंजरस एंड परमीशिबल लिमिट इसका जीरो होता है मतलब आपके पानी में किसी भी हालत में नाइट्राइज प्रेजेंस अगर पी लिए तो बीमार तो पढ़ोगी हो सकता है मर भी जाओ तो इसलिए पानी को पीना ही नहीं है त इंडिकेट करता है कि completely decomposed हो जुका है आपका organic matter पूरा consume कर दिया गया है इसके तोरा पूरा decomposed हो जुका है आपका ठीक है और पर्मिस्वल नेट इसका 45 ppm होता है यह बहुत इंपोर्टन है काई बार पूछा है नाइट्रेट्स का जो परिमिस्वल नाइट्राइट्स में कंफ्यूज मत होना नाइट्राइट जो होता है वो बिल्कुल नहीं होना चाहिए ठी इसके करना कौन सब्सक्राइब होता है जो कि निव बॉर्ण बेबी मतलम नौजाज रिश्रू जो होते हैं उनमें ब्लू बेबी डीजीज या फिर आपका मीथी मोगलो बेनीमिया देखने को मिलता है ठीक है उसके बाद पिर देखते हैं आगे ने समझ में यह नाइट्रा इसके लाएं इसके बाद में इसका होता है मीधी मोगलो फिर के मिकल सब्स्टेंस तो सबसे पहला दो है आपका मैटल आर मैगनेज आ रहा है रहा है एक्सेज में नहीं चाहिए और अगर हो गया तो वो क्या वजाएगा डीकल करते आपके टीक एडिक लेंगा मतलब कि आपका चार बुंदो वाला आया नहीं उजाला मतलब उजाला सुप्रिम काम में नहीं आएगा आपके ठीक है ना तो उजाला सुप्रिम डाल भी लो लेकिन ऐसे पानी से अगर कपड़े दोगे तो वो क्या हो जाएगा डी कलर कर देगा मतलब तोड़ा मतमेला ही रहेगा ना इस कलराइजेशन हो जाएगा आपसा क्लोथ का उसके बाद से देखते हैं इंक्रस्टेशन आपडी वाटर मैंस द्यू डू डिपोजेट्स और अगर आयरन मेंगने तक प्रेजेंट है तो उसके करनां क्या हो जाएगा इंक्र इंक्रस्टेशन होने लग जाएगा जिसके करनां डिश्चार्ज भी कम होने लग जाएगा आपके पाइप मेंस का तो वही चीज होता है तो आयरन मेंगनेज अगर आपका ज्यादा अमांट में प्रेजेंट है तो इंक्रस्टेशन आप वाटर मेंस से ड्यू टू सब्सक्राइब करता है तो मनुष्ट करता है युसको फैफडा होता है वाण्स को उसको इफेक्क करता है और कॉपर का जो लिमिटर 123 ppm तक हो सकता है होता है pursuing 2 3 ppm जो होता है on the expressировать OM car maintain so wearing can REP יש मैं खालावा डाइरिया हो सकता है okay अधिकल मिला कि यृ售 होजाएगे 2021 आधि में डाइरियां हो सकता है lucky मतलब कल मिला कि डाइरिया हो से कुछ याद आ रहे हैं कि है 250 और किसके लिए पढ़े थे 250 और किसके लिए पढ़े थे क्या डिया चांटेंट 205 है सल्फेड़ भी आपका दो सो बचासे तो ऐसा याद करते रहो रिलेट करते रहो ठीक है जब समझ में आने लग जाता है तब पढ़ने में मज़ा आता है ठीक है उसके पार फ्लोराइट की बारे में पढ़ते हैं और यह सब कोश्चन आपको जब कोश्चन लगाओगे ने तब आपको दिखेगा और अब आपको इस लक्चर लेक्शर का वेलू भी समझ में आएगा कोश्चन नहीं बनाओगे तरहाओगे या फिर इस लेक्चर का वेलू उसको भी समझ में आएगा जो पहले से ऑफ लाइन क्या बूलना चाहिए नहीं मिलने वाला ठीक है और पढ़ाने का तरीका भी ठिक ठ के लिए भी ठीक आगे दिख्थे हैं फ्लॉराइट कंटेंट एक पीपीम से अगर कम होगा तो उसके कराण क्या होता है के विटीज होगा तीज में के विटीज होगा अरे वही क्या आपके दूट पे इसमें नमक से वाला ठीके ना विग्यापन देखोंगे नदो वही जो है करना के विटीज तरीज में के विटीज हो जाएगा अगर एक पीपीम से कम है तो इसमें टीकलराइजेशन अपटीज मतलब पीला हो जाता है आपका और उसके अलावड़ डिफॉर्मेशन ओप दी बोन यानिकी डिफॉर्मेशन में समाझ भंगूर हो जाना हट्डी का डिजीज के काना होता है जो कब होगा जब एक 1.5 ppm से ज्यादा होगा तो अपर पर लिमिट भी समझ में आ गया होगा एक पीपीम से कम नहीं होना चाही है और 1.5 पेरीयम से जादा नहीं होना चाहिए, मतलब किसके बीच में होना चाहिए, 1.5 PV एम के बीच में होना चाहिए, यहीवकर परमीशबल मिट है, उसके बाद नोट है, नोट भी इंपॉर्टेंट है, इसमें, एक्शली में मैं toxic metal के बारे में बताया हुआ हूँ जो लिखानी हूँ लिखे लिए ना यह सब toxic metals है ठीक है यह toxic metals है सब arsenic हो गया lead हो गया mercury हो गया cadmium हो गया cyanide और barium इसका full form भी लिख लेना अज़र पता नहीं होगा तो यह arsenic है ठीक है उसके बाद यह पीबी लेड़ है नुटिए शाइनाइट है और ये बेरीया में ये सब टॉक्सिक मेटल के आते हैं पुछ सकता है कि विज आप भी फाल ए पॉल्मिग तोसिक मेटल्स चार पांस तोक सबाइग उसमें से आपको बताना पड़ेंगा उसके बात पर डिस्वाल गैसे मतलब की घुला हुआ जो आपका गैस है पानी में तो एस्ट वेस्ट के बारे में तो पहले ही डिसकस कर तुके हैं रोटे ने एक लाग इसमेल देता था आपका मतलब बेट इसमेल और ओडर आता है एस्ट वेस्ट के करना कारवोन डायोकसाइट को भी ठीक है वैसे इस वाले टम कोना थोड़ा सा मती लिखना तो ज्यादा अच्छा रहेगा क्यों क्योंकि हम लोग उपर पढ़ चुके हैं नाइटोजन कंटेंट होता है वो किस चीज को इंडिकेट करता था पढ़े थे ना नाइटोजन कंटेंट प्रेजन सॉप दी और और आइप करता है ठीक सार्म ध करता है उपर में इसलिए इसको कर बियो लॉंप जो होता है ऑघ्रवार सेत囉 कि अबाता है oven की सभ़ी करता है कि हमारे पानी में कितना ज्ञाद पॉलिशन है जितना ज्यादा ओपानी में उतना कम स्तों होगा और जो होता है वो घटते जाता है टेंपरेचर बढ़ने के साथ मतलब टेंपरेचर है ठीक है दिन के समय में मस्त सोरे निकला हुआ है टेंपरेचर जाएगा तो जिसके लिए टेंपरेचर बढ़ने के साथ ऑक्सिजन कंटेंड कम होता है ठीक है उसके बाद फिर ऑक्सिजन जो एक्वेटिक लाइफ मतलब की जली जीवन के लिए जो जल में जीने वाले जीव रह अगर कम है तो वहां पर जीव जनतु जी नहीं पाएंगे ठीक है वही है तो लिखा गया कि कम से कम 4 ppm जो होता है वह परमिसिबल लिमिट होता है एक्वेटिक लाइफ के लिए जबकि पोटेबल वाटर मतलब पोटेबल वाटर फर्स लेक्चर में डिसकस किये थे जिसको वहता होगा वो कमेंट करना पोटेबल वाटर होता क्या है ठीक है तो पोटेबल वाटर जो होता है वह 5-10 PPM तक हो सकता है ठीक है झालब 5-10 PPM तक mandate, invert पानी में होना चाहिए कि 5-10 पीपेम उसके बाद प्रेस वाटर जो होता है रिवर में 20 डिग्री सेसियस में कितना पर मिसिपल लिमीट है ऑक्सिजन का 9.2 पीपेम है उसके बाद आपको दीख रहा है लास्ट टॉपिक आज का और इनिक अपॉंड एक्चुली में यहां से के के प्रेस्टिक्स को कल डिसकस करेंगे आज थोड़ा सा इंट्रोड्यूस कर देता हूं कि और यहों होते हैं वह दो प्रकार के होते हैं बाइओ डिग्रीडिबल नॉन बाइओ डिग्रीडिबल मतलब वह जो कि यहुपकूर बुरह देचर बचेंजर में अबनेक प्रेंजिसम्क गदेद्ट कर दीने जा रहा है दीकंपूजिशन उपर बचाना को तो भी आपने मेंटर प्रेजिए उसको पूरह पूरह देकंपोस कर दिया जा रहा है है micro organism के presence में मतलब कुल मिला के micro organism organic matter को पूरा-पूरा खा दे रहा है तो वो क्या हो गया बायो-डिग्रेडिबल हो गया और पूरा incomplete decomposition है पूरा decompose नहीं हो तो बाया नोन-इज्वीर्टिबल है ठीक है तो बायो-डेडिडिबल लिखा है वहीं decompose by the micro और वास्ञे सामों क्या होते हैं माइकर आपक्सि काम क्या खोटा है तो एरोबिक रियक्षन हो anaerobic और flocculative reaction हो सकता है aerobic reaction मतलब जो oxygen के presence में होगा ठीक है और anaerobic मतलब जो oxygen के absence aerobic को पहले बता देता हूँ anaerobic just us का wise force है aerobic क्या होता है कि oxygen के presence में होता है और यह जो aerobic reaction होता है वो fast और stable होता है aerobic reaction में aerobic bacteria काम करेंगे ठीक और non-aerobic second term है non-aerobic just wise force होता है मतलब इसमें oxygen के absence में reaction होगा ठीक है यह क्या होगा slow होगा और unstable होगा और इसमें ऐसे bacteria काम करेंगे जो की oxygen के presence में जीवित रह सकते हैं उसके बाद फिर flocculative bacteria flocculative bacteria या फिर flocculative reaction क्या होता है कि ऐसे microorganism जो की survive कर सकते हैं both condition में both condition मतलब की oxygen के presence में as well as absence में ठीक है न दोनों में survive कर सकते हैं ऐसे bacteria को हम लोग कैसे bacteria बोलेंगे flocculative bacteria और ऐसे reaction को flocculative reaction बोलेंगे और इस परकार से आज का class कतम करते हैं next lecture में मिलेंगे और आगे पढ़ेंगे ठीक है अगर आपको ये lecture समझ में आया पसंद आया तो like share and subscribe कर सकते हैं thank you